जब आज ग्मिरी सवान अन Кई hyvä कर नख ये ओसमें डो क्यारेक्टर्स हमने आज देखे जो पहली बार मीडिया ने देखे और यो केलेक्टर्स ने काफी घंबीर आरोप लगए है सबसे पहले वो दो शक्स को आप जानते हो personally और क्या किस तरगा relation है आपका और दोग शक्स को तो मैं जानता हूं देखो एक को मैं customer किसकता हूं, एक इंसान को तो मैं जिन्दगी में 4 पाम बर मिला को यह तो नहीं कहिए सकता भचपन का दोस्त यह यह मेरे तो नए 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 रोज नए नए जो आरोप लगा रही है राखी नए नए लोगों को डिसकोवर कर रही है जो जिसको अलाके बिठा रही है कि यह है क्या मैंने कभी किसी को लाया है अगर मैंने अगर लाना स्टार्ट किया तो मुझे प्रॉपर पोडियम चाहिए जहां लोगों को उता सको राकी के विक्टिम् u Spaur रहे से जब्दा ये मेइग तो मैं आता हूं कभी एकेला आता हूं मेरा नहीं बाथ करता हूं राकी बहुत साफ तब्हकनी की सीजुजों को गुमराख करना चाहथी है की नहीं बात करें आप लोग मुझे बताए रितेश और राखी ने प्रेस कॉंफरेंस में वीडियो कॉल में कहा हमारी शादी कभी नहीं हुए हो एक आइड शुक्ता करें पहले हम वहां से बात करेंगे देखे जैसे राखी उम्रा जाय के आप लोग को भी पता है लास्ट येट डेसे में कभी और बाहर नहीं आयो हो मैं कह रहा था बार बार कि जूट नहीं बोलेगी राखी जब तक कोई उनकी ड्रामी नहीं करेगी मुझे कोई मीडिया जूरूरत पर में नहीं होंगा अगर जूट बोलेगी तो में भार आउंगा प्रूफ के साथ मैं सामने बैठोंगा चलो पहले सबसे पहले बात कहना चाहूंगा मैं राखी का राखी तो इतनी इतनी बड़ी जूटी है इतनी बड़ी ठग है जब आज जाके मुझे पता चल रही है चीजे हैं यह सुनिया आप बहुर से मीडिया का जो कॉन्फरेंस था मीडिया का जो जिस दिन राखी कॉन्फरेंस में आई थी जब आके उन्होंने बात किया था कि मैं और रिटेश शादी शुदा ने उसके ठीक दो गंठे फेले देखो क्या है यह किसका नाम है यह रिटेश सिंग है उनकी अफिशेल एडी है इंस्टाग्राम की यह वाइस नोट सुनो गोज है ओके ड़न पट कभी भी बोलना नहीं है हमारी शादी हुई है कभी भी भी बोलना नहीं है हम लोग दोस्त है आस्ट का कुछ भी नहीं बोलना है पास्ट का कुछ भी नहीं बोलना है, जो हुआ था वो बिग बॉस के लिए हुआ था, तो उनको भी प्राब्लम आएगा तुमारी वाइफ के लिए कर तुम यह सब लफडे करोंगे, बोलोंगे तो, यूंकि मुझे सब ने बुला था, मैंने बुला था, मैंने बुला था, मै लेकिन उनका भांडा फुड किया, उनकी बीवी बच्छा भारा गया, तो बिग बॉस ने उनको निकाल दिया, तुमको यही बोलना है हर जगे, ठीक है, इफ यह रेड़ी फो दस, तन आई कन दो इट, आदी जी एक बार फिट से सुना दीजी, हर बार में, हर फिट से सुन का कुछ भी नहीं बोलना है, पास्ट का कुछ भी नहीं बोलना है, वो जो हुआ था वो बिग बॉस के लिए रहा था, तुमको भी प्राबलम ऐगा तुमारी वाइफ के लिए कर तुम यह सब लफडे कर ओगे, बोलोगे तो, युए मुझे बोला था था, मैंने बोला था अमारा सिर्फ बिग बॉस के लिए जाना था वो मेरा बिगो में टॉक वन था उसे मुझे सेंडिंग किया था इसलिए मैंने बिग बॉस में जाने की उसको हजबन मना के लेकर गई थी लेकिन उनका भांडा फुड गया उनकी बीवी बच्चा भारा गया तो बिग बॉस ने उनको निकाल दिया तुमको यही बोलना है हर चगे ठीक है इस लेविल का जो कितने असानी से राखी लोगों को ठग रही है कितने असानी से पहले कहती है मैं शादी शुदा हूँ अब आके साफ साफ कहती है वीडियो कॉल में कि हमसे लेट दोस्त है हमारी कोई शादी नहीं हुई है यह उसका एविडेंज उसके दो गंटे पहले प्रॉपर प्लानिंग करके आई है कि रितेश तुमको नहीं बोलना है यह निवग जब इतना असानी से तो मैं तो नॉर्मल इंसान हो जिसको ठग रही है और इसके चीज़ें बहार ना आ आ जाए इसके लिए नए नए एलिगेशन नए नए कैरेक्टर पैदा हो रहे हैं क्या मैं एक भी नए कैरेक्टर को ला रहा हूं राखी यह लड़ाई मेरी और राखी के बेटर उस पे स्टिकान रहो नए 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 मुद्दों को लाके इस पे से ऑफबीट क्यों हो रही हो आप क्यूं आपके मुद्दों से ऑफबीट होना चाहिए क्यूं आप अपने जूटे चीजों से जो भी आपने किया क्यों आप बचना चाह रही हो इस चीज़ों से प्लीज उस पे स्टिकॉन हो बताओ कि तुम ने क्यों किया तुम इतनी बड़ी ठग हो जिंदगी की तुमने रितेश को कहा है कि तुमको कंफेस नहीं करना है शादी के भारे में और प्रेस कॉंफेरंस में तुम बढ़के सबके सामने सुनाती हो कि तुम दोनों दोस्त है बिगो वाले यह तुम दोस्त है आदिल एक सेकना मेरा जो सवाल था कि आज के जो दूख किरदार थे जिन्होंने एक किरदार ने कहा कि आपके जो बचपन के दूसरे किर्दार ने कहा कि वह शेली। जुनका नाम है उन्हों ने कहा कि उन्होंने इंट्रुस करा है आपको राखी सांस इस पर कित्ती सचाई है।ूनילों से और वो하다 था यह स्कुन हम कोट में जाए पहले कंप्लेंट करें फिर आके सबूत दें ऐसा ने कि कुछ भी एक किताब पकड़ के बोले आदिल शादी शुदा मैंने भी देखा इंट्रिल को आदिल शादी शुदा है आदिल की पुरानी शादी तुमारे गंद को छपाने राखी छुपाने तुम क्यों ने ने जूट आगे ला रही हो तुमको पता है वो भी मैं सामयाओंगा मैं प्रूफ करूंगा फिर मैं बात करूंगा हर चीज़ का मैं सबसे पहले प्रूफ लाओंगा फिर मैं बात करूंगा चलो किरदार के बारे बात करते हैं यह जो इंसान जो बहुत अच्छे तरीके से बेट करता है कि मैं आदिल का बहुत बच्पन का दोस्त हूं और क्या थे आदिल कार को कारों का ठगने वाला बिजनस करता तेक यह पिए अगेंस क्यों कि एलिगेशन लगाना बहुत असान होता है जो भी एलिगेशन लगता फिर उसके सांदर प्रूफ रखना इंपॉर्टेंट फिर बात रखना इंवेस्मेंट अब सिस्टी लाइट रुपिस का कुछ आपको दिया है साउफ लेता है बाई इनके सवाल तो इतने अच्छे रहते हैं आप मुझे इतना आप सवाल करते हो आप कहीं दिन मुझे लगता है आप लोग जोकर नजर आ जाओगी इनके चक्रों में ओके देखो ये न्यूस है क्या लिखा है किसकी न्यूस है सबसे पहले उपर डेकन हरेल्ड के मुताबिक जो इनसान वो बैठा है ये पूरा लिंक में शेयर कर रहा हूँ प्लीज पढ़ना इसको ये इनसान एक इनोवा क्रिस्टा कार को चोरी करता है एक MLC का नंबर प्लेट लगाता है चोरी की गाड़ी का नंबर प्लेट लगाता है फिर ये लेके जाके उस गाड़ी को बेशता है पोली स्टेशन में, हाई ग्रोंड पोली सेशन बैंगलोर में कम्प्लेंट होती है इस इंसान को अरेश्ट करते हैं और इस इंसान को जिल में दाला जाता है according to Deccan Harald, not according to Adil do not listen anything to Adil please go to Deccan Harald ये link में भेज़ दे रहा हूं आप लोगों को प्लीज आप जाके देखना, number one number two, new character मेसूर में मैंने already इनके खिलाफ कम्प्लेंट करकी रखी है ये एक सुपारी killers है, मेरी life को जान का threat है, जो मैंने बार-बार कहा था ओशिवारा police station में भी मैंने कम्प्लेंट किया है कि मेरी जान को धोका है, राके सावन मुझे मरवाने वाली है प्लेंट किया है और राखी जब प्लेंट किया था किस के थूर, that is, इस शेली के थूर इस चीजों को मैंने already मैसूर police को भी intimate किया है complaint मेरी already है और वोशिवारा police station में भी already complaint है अगर मुझे कुछ होता है, अगर मैं मर जाता हूँ, मेरा murder या कुछ भी होता है इसके proper इसका इल्जाम आएगा शेली लैथर और राखी सावन में, क्यों? according to newspaper, कौन सा newspaper है? टाइमस ओफ इंडिया, मैं कोई भी paparazzi channels की बात नहीं कर रहा हूँ टाइमस ओफ इंडिया, ये भी link भेज रहा हूँ seven supari killers arrested in Mysore जो supari लेके मडर करना, मरवाना, गुंड़ागरदी करना उसमें main किरदार है, शेली लैथर according to the newspaper, मैं आपको ये link दे रहा हूँ please आप ये चीज़ भी verify कर लिए, कि वो कौन है? और मैं ये साफ साफ कह रहा हूँ, अगर मुझे कुछ भी मेरी life में होता है इसके जिमेदार है, शेली लैथर और राखी सावन because राखी सावन उनको ही सुपारी दे के रखी है मेरी कि आदिल को time table से properly उनका काम कर लेना और मेरे sources के अनुसार वो last 8 दिन से इधरी हैं और इधरी रहने वाले हैं, कुछ मेरा करने वाले है मेरे sources के अनुसार एक सकंड, let me complete not a problem, मैंने अल्रेड ये पोलिस को इंफर्म करके रखा है दो-दो पोलिस टेशन, one is in Mysore, one is in Oshivara पोलिस टेशन properly complaint करके कि क्या होने वाला है, किदर होने वाला है, कब होने वाला है ये इन दोनों का background है, बताइए आदिल, क्या शैली, वो शक्स है, जिन्होंने आपको राकी से मिलाया है वो बोले, आप कदमों में गिरे, ऐसी काफी साथी बात बोलता हूँ मैं भी 50 character पैदा कर सकता हूँ, रोज में media trial करना चाहता हूँ मेरी विंती है, मैं नहीं करना चाहता हूँ जूटे वारोप लगाना बंद करें आप प्लीज कोर्ट में आए, मेरे से लड़िये, ज्याय पाईए Do not waste media वालों का time मेरा कीमती वक्त, तुम्हारे पास तो वक्त बहुत ज्यादा है तुम तो हो बेकार इंसान, तुम्हारे पास कुछ ही नहीं करने लाएक काम मीडिया के अलावा तुम कुछ करती नहीं हो, सिफ उनका इस्तमाल करती हो एक दिन बुर्खा पिनके तुम आती हो। कल तो तुम्हारा बुर्खा। यह टॉपिक्स पर आप क्यों नहीं बात करते हैं। अबाया कहा राकिसावन का। बाल कट। तो कल की बात करो ना आप पहले। आज की बात क्यूं कर रहे हैं। कल की बात किजिए आप मुझे सबसे आप जो हो आप मुझे यह पूछे कल की बात कीजिए जब बाल कटा के रोना दोना नाटक कर अबाया कहां था तो उनके तरीके से अबाया आता है उनके तरीके से अबाया चले जाता है उनके नए-ने allegations आ जाते है रित्यश को फोन करके बोलते है शादी नहीं बताना है फिर आके frame करती है मुझे आज नए-ने characters को लाती है उनके साथ मेरे मसले है मेरे दूसरे केसा से आप को नो आप judge हो क्या आप कानून हो क्या आप police station हो police station है, court है, kacharya है मैं हूँ, ये मेरे मामले है that's about it राखियों और मेरे मामले के बारे से क्यों हम offbeat हो रहे है मैं आया हूँ justice लेने राखिस सावन्त के लिए आज कोई भी आके खड़के बोलता मैं ऐसे तो 500 लोग खड़े हो जाएंगे मुझे ये करने के लिए मेरे बाद वक्त ने है राखिस सावन्त को एक बात करे please stick to her point please stick to her point उनका मेरे मुद्दे को offbeat ना आदिल ने इसको ठगा आदिल ने इसको ठगा टराखिर रिलेटर था तो उसके बारे में आप कुछ बताना चाहेगे जो जानकारी हमें विझे आपनी भी अमभोली पूली स्टिशन में कुछ उइल किया कुछ के कमप्लेंट क्या है? अमभोली पूली स्टिशन में जो आने वाला है law के चीज़ें में law के हिसाब से ही बात करूँगा मुझे media trails नहीं चाहिए जब उनके operation होगा तब आपको पता चलेगा चली वीडियो के अपारे में बात करते है मेरे पास ऐसे कोई भी वीडियोस नहीं है मैं ऐसे character का इंसान नहीं हूँ कि मैं किसी का भी वीडियो बनाओ ना मुझे ये चीज़ों का शोख है नमबर वन अगर मेरे पास होते कि आप लोगों ने देखा मैंने कभी कही शेर किया है कभी भी मेरे चीज़ां से शेर हुई है मैं कहता हूँ राखी के पास है राखी ने मेरे वीडियो बने तो राखी सावन ने शेर भी किया थे कल की डेट पे ऐसे कुछ वीडियो शोशल मीडिया में शेर हुए थे मेरे परसनल वीडियो जो राखी ने आगे से शूट किये है बैट किये वीडियो कॉल में ये उनके परस्टनल पेज में उन्होंने शेर किया था आप लोगों को पता है करेक्ट जब राखी के पास थे राखी ने शेर भी किये ते इस वीडियो को राखी सावन टू फाइवन उनके ऑफिशल पेज में राखी ने शेर किया है इसका जवाब इतना तगड़ा दूँगा ना मैं वो पुलिस के सामने दूँगा, मुझे मीडिया ट्रेल्स नहीं चाहिए, जो उनका पेशा है, जो फहले भी यो similar crimes कर चुकी है, वीडियो को दिखाना, पूरी मेरे पास report है, जो राखी ने कहां कहां से fake accounts बनवाए, कहां कहां पे वीडियो अपलोड करवाया, उसके बाद इस से इस page में, उनके official page में share किया, ये राखी का पुराना पेशा है, वीडियो बना के, वीडियो शेर करने का, और इसका जवाब मैं बहुत अच्छी तरीके से दूँगा, इसकी पूरी investigation चालू है, with IP address, कहां से हुआ, किदर हुआ, दिन रात, बिना खाना, बिना पीना, मैं इसके पिछे investigation के पिछे लग जाऊंगा, लगाऊंगा लोगों को, और इसका result पहुत जल्द में दूँगा, अदिल, एक और बात, जिस तरह वीडियो और ये फोटो की चर्चा हो रही है, तो श्वालीन ने आज ये कारोप लगाया, कि उन्होंने आपके फोटो, पोन में, सबसे पहले एक बात कहना चाहूंगा, मैं रिष्टों के साथ खेलना मुझे आता नहीं, शरलीन मेरी बहन है, I do not want to talk anything about her, because वो मेरी बहन है, वो आगे से आई थी मुझे सपोट करना है, मैंने कभी जाके सपोट नहीं मांगा था, आगे से आई है, वो आगे से राखी के पा कोई लेना देना नहीं, ये चीज़ों से, शरलीन हो या राश्री हो, वो आगे से आई है, मैंने कभी भी जाके किसी को अप्रोच नहीं किया है, जिसने मैंने टाटू वाले को भी लाया, कल्यान जी को भी लाया, लाना पड़ा, because अपने आपको क्लेर करने के लिए की allegations है, म आपने हर इंडर्वे में देखाऊगा, एक मेरा पास आईफोन है, एक मेरा पास one piece, android phone है, क्या आप ए बात से सहमत हो, मैं पूरी मीडिया के सामने, मेरे फोन्स को दिखाने के लिए तयार हो, पूरी मीडिया के सामने, आपका बंदा को ही ले लो, मेरा पूरी गैलरी आप पूरी गैलरी, टॉप टुटो, टॉप टुटो, आप छान सकते हो, टॉप टुटो, मैं दे भी दूँगा, या अभी आपको मैं ऐसे जनरल ही दिखाऊगा, आपके हाथ में दूँगा, मैं फोन, एक भी इसके अंदर राखियो और मेरा न्यूट वीडियो है, तो आप लो टुटो, आइफोन की बाद जो बोलती है, मैसूर और मुंबई पुलीस, जो आपने रखी जब मैं आपके साथ अरेस्ट हुआ था, जब मैं आपके साथ अरेस्ट हुआ था, तब मेरे दोनों फोन्स आपके घर में थे, आपने नहीं दिये थे, बहुत चाला किसा तुमने अपने पास फोन्स को रख लिया था, मुंबई पुलीस ने भी ये लिखा है, कि आदिल के पास जब हमने अरेस्ट किया था, फोन्स नहीं मिले, मैसूर पुलीस ने भी लिखा है, और मेरा एकी स्टेट्मन आज भी है, कि मेरे दोनों फोन्स आपके पास है, आपने उसको ब बात करें यह मेरा iPhone है यह भी वीडियो ना इसमें न्यूड आपको मिलेगा यह फोन यह जो फोन है यह भी यह भी बता दू मैं आपको दोस्तों यह मेरा नया फोन है iPhone लेकिन जब iCloud दालते हैं आप आपके पास पुराना पूरा डेटा आ जाता है तो मेरे पास इस फोन में 2019 से लेके आज तिक के मेरे पास हर एक फोटो है इस फोन में अब डेट भी दे सकते हो कौन से कौन से डेट के कौन से कौन वीडियो सवे ये लिजेAY मैंना खुला है ये भी मैं फोन मीडिया को सरेंडर कर ला हूأ प्लीज आप मेरे दोनों फोन को चानिए मेरा वाट्सअप देखिए अगर एक भी वीडियो मेरा और राखी का न्यूड मिला प्लीज आप छाप दीजे कि आदिल के फोन से मिला था I do not have any problem ऐसे चीज़े मेरे पास नहीं है राखी ने वीडियो शूट किया था आगे से तो वो वीडियो राखी के पास ही था और ये भी प्रूफ है कि राखी उसको शेर कर रही है राखी सावन के औफिशिल पेज बेगा और ये दो दिन कुरानी न्यूस है अधिल सर लेकिन चरलेन आपको तो आप क्या कर रहे हैं दोनों मोबैल दिया है ना बैटके आदा गंठा आप देखे फिर मुझे जवाब कर दोनों के बीच में शर्लिन मेरी बहन है वो आगे से मुझे सपोट करने आई थी आगे से मेरे साथ आई है वो राक्य की साथ खड़ी है और वो साफ साफ कहरे है मुझे आदिल और राखी के परसनल मामले में नहीं परना तड़ सबोट लेकिन राश्री को लेकर सबसे ज्यादा उनका मुद्धा सब्सक्राइब को जब कॉल आया था उन्होंने राश्री और शर्लिन के मुद्धे उनसे ही निप्टा लगा मुझे मुझे कोई लेना देना नहीं बढ़ा दिल आधिल वो आपने क्या गा उनके मुद्धे उनको बट क्या होता आदिल पदा कि एक जो गंबीर आरोप लग आप पे गंबिर आरोप लगा है कि आपके फोन में वीडियो है आपने मुझे सरेंडर कर दिये बट आपको क्या लगता है यह गंबिर आरोप क्यों लगे शर्लीन कुछ समय पहले प्रेस कॉंसेंट आपके साथ किये दे और आज प्रेस कॉंसेंट उनके साथ किये हमें as a media person we get the comments what are the truth we need to say to people the truth तो यह बात मैं पूछ रहा हूँ आदिल आपको क्यों लगती है कि शर्लीन ने यह आरोप लगा है आपके के वीडियो देखे उन्होंने उन्होंने कहा कि आदिल भाई डिलिट कीजे यह आरोप में कितनी सच्चा ही आदिल यह जानना चाहते क्योंकि यह इसके भाई पत आपसे जूड़ है आदिल और सबसे पहले अगर में हैं वीडियो मैं डीरेकली नहीं बहुंने बहुना लेकिन इंडिरेकली आप लोग समझ यह मैं सम लिदिग है तो मैं तो कही ना कही उसको लेक करता है राइट मैं किह रहा हूँ सफ़कि यह वीडियो आ ऑगर उसके पास होधे पात करो अगरेनवे कि आगे से मेरे सपोर्ट में आई थी अगर इस been hormone डिड़रप मृण पता युक्रीन कगा है मेरी लड़ें स्ट्रेट सिर्फ और सिर्फ राखी सावन से है I do not want to offbeat that और राखी प्लीज जतने मेरे आरोप आपके पास विद पूरूफ लगें उसके बारे में आप जवाब दीजे अगर आपको आपको लगता है आपके पार जवाब नहीं और जूटी हो आप आके confess मत क और अब प्लीज कोट में आजाओ लेट स्टॉप दिस और हम एक सब्सक्राइब कि शर्लीन ने वह लेकि फर्स सप्टेमबर को फोन किया उनको फोन आया राश्री के तरफ से कि आदिल तुमारे साथ है तुमारे साथ है तब लाइव लोकेशन के बार किसको राश्री का फो अब लोकेशन के बार कि शर्लीन ने तब आपको कॉल किया और आपको कॉल किया कि वह बोला कि हाँ एक बार मुझे उन्होंने कॉल किया था कुछ उनके उनके बीच में मिसंडेस्टैनिंग हुई थी डेफिनेटली बट येट देखिए ऐसे आरो जो आप मुझे आके पूस अगर आपका जवाब नहीं किला तो मैं वापस आपस इस आरो पौंपे कहां जवाब दू मेरे मुद्धे मैं लाखी के साथ जो रखाओ मैं उस पे लड़लू ये मुझे मेरे लिए बहुत बड़ी बात है शर्लीन और राश्रीका कुछ जगड़े हैं वो उनको वो उनके ह मैं एकेला हूं मेरी लड़ाई में लड़ रहा हूं वो लो आगे से आके जुड़ेत हैं आज वो मेरे साथ नहीं रहना चाहते हैं I have nothing to do with it मेरी लड़ाई मैं एकेला लड़ूंगा मेरे पास evidence रस है मैं लड़ूंगा मैंने जेल खामा खा राकी के चक्रों में काटा है रा बात किया अगर if it is paper it will be tanks of India it will be decaneral it will be the Hindu it will be the star of Mysore मैंने ऐसी ही चीजों के बारे में मैंने बात किया है और मैं आगे भी कुछ भी उनके उनके उपर कोई भी तकलिफ आएगी तो उनके लिए मैं भी खड़ा हूं because मैंने उनके लिए राखी बांदी है and she is my राखी sister रही बात शरलीन की भी अगर उनको कहीं भी मेरी जरूरत पड़ती है उनको मुझे नहीं लगता उनको कभी मेरी जरूरत पड़ तो definitely I will stand for her because she is also my राखी sister. अगर नया जूट लाती है तो उसको प्रूफ करना में जरूर होंगा और मैं प्रूफ करोंगा अपने आपको पूरी जिंदगी जूट बोलेगी पूरी जिंदगी मेरा किसामन को प्रूफ करोंगा हां अगर आपने एतनी हिम्मत है राकिसामन तो कभी मेरे साथ one and one better I am ready for it प्रॉपर सिर्फ तुम और सिर्फ मैं तुमारे कोई कैरेक्टर्स जो भी आप आपके जो मेरे से जिसको तकलीफ हुई है अब मतला आईए ना मैं आपके लोंगा one and one आप बैट सकती हो मेरे सामने क्या आप कभी भी मेरे साथ मैं उनको on camera invitation दूँगा मैं प्रॉपर एक प्लेस बुक करोंगा वो आके मेरे साथ बैठे मैं उनके सवाल करोंगा पहले एक गंटा वो ही मुझे सवाल कर ले मेरे सिर्फ पांच सवाल होंगे राकी से five questions I will ask अब मैं लिख्ये दूँगा वो जूटी जवाब नहीं दे सकेगी that's all are you okay with media people coming to that place and covering only media only I do not want any public public आती है तो no problem but I want the whole and soul media media of India come there live better कोई कटना हो जान ले कि आदिल क्या है राकी सावंद क्या है कि कौन कितने पानी में है मैं उसी दिन नहीं प्रूफ कर दूँगा यह विलकम